क्या चाइना के लिए Lehman मोमेंट आ गया है? और ये कहने वाला कोई आम शख्स नहीं है। चाइना ने भारत को कहा था कि भारतीय इकोनॉमी में जो भारत कर रहा है वो बूमरैंग की तरह वापस आकर लगेगा, लेकिन यहाँ तो सीन कुछ और ही हो गया है। जानेंगे क्रिस वुड कौन है जिन्होंने बता दिया है आखिर चाइना के अंदर ये सब कुछ क्यों हो रहा है। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं प्रशांत महासागर में किस मिशन पर है पनडुब्बी INS valgir. पहली बार बिना रुके 7000 किलोमीटर यात्रा की जा रही है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी भारतीय पनडुब्बी ने एक ही बार में 7000 किलोमीटर की समुद्री यात्रा तय की हो। भारत की पनडुब्बी अपने मिशन पर जून 2023 में निकली थी और 20 अगस्त को ये अपने जगह पहुंच रही है। भारतीय नौसेना की पांचवी कलवरी क्लास की पनडुब्बी उसे इस साल जनवरी में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था और उसे मुंबई में कमीशन किया गया था। इम्पोर्टेंट ये है। जून में अपनी ऑपरेशनल तैनाती शुरू होने के बाद से पनडुब्बी करीब 7000 किलोमीटर या 4000 समुद्री मील से कुछ अधिक की दूरी तय कर चुकी है। इसका मतलब यह है कि INS valgir श्रीलंका में रुकने के बाद से लगातार चल रही है और यह गति के आधार पर हर 3-4 दिनों में फिर से सतह पर आ जाती है, ताकि समुद्र की गहराई में फिर से डूबने से पहले कुछ घंटों के लिए अपनी बैटरी को रिचार्ज किया जा सके। अब ये गई कहाँ है तो आपको बता दें, ये गई है इस वक्त ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलियाई रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के साथ ये कई तरह के युद्धाभ्यासों में भाग लेगी। INS valgir ऑस्ट्रेलियाई नौसेना की पनडुब्बियों और भारतीय नौसेना के पीएटाई विमान के साथ युद्धाभ्यास करने वाली है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि इसे बनाया गया है मझगांव डॉक शिपयार्ड के द्वारा और इसकी पूरी तरीके से परीक्षण चल रही है। जो छह बैच हैं, इस छह पनडुब्बियों के एक बैच है, उसकी ये समझ लीजिए सबसे बड़ा परीक्षण है। हालांकि प्रशांत महासागर में भारत अपनी दिलचस्पी को भी दिखा रहा है और INS valgir अपना है और अपने देश में बनाया गया है, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है कि जब नौसेना को मजबूत कर रहा है चाइना तो भारत अपने नौसेना को ज़्यादा मजबूत कर रहा है। जानेंगे आगे कि आखिर चाइना के अंदर क्या है Lehman मोमेंट। वैसे आपको बता दें, चाइना डूब रहा है, पर चाइना के डूबते हुए जहाज से इंफॉर्मेशन निकालना इतना आसान नहीं है। चाइना बताता कम है और छुपाता ज़्यादा है, ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। लेकिन जिनपिंग ने कुछ ऐसी नीतियां अपनाई और वो नीतियां बूमरैंग की तरह वापस से आकर जिनपिंग को ही लग रही हैं। सबसे पहले हमने देखा चाइना बहुत तेजी से ग्रो कर रहा था, बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहा था, पर अचानक से जो चाइना की दिग्गज कंपनी थी एंट के ऊपर कार्रवाई हो जाती है, जैक मा के ऊपर कार्रवाई हो जाती है और भी कई बड़े-बड़े बिजनेसमैन एकदम गधे के सिर से जैसे कान गायब होता है वैसे गायब हो जाते हैं। बाद में जाकर कुछ प्रकट होते हैं तो कुछ प्रकट नहीं होते हैं। अब होता क्या है, जो व्यापारी वर्ग था वो डर गया कि हम पर भी हो सकता है ऐसा कुछ, पैसे लगाने से पहले दस बार सोचो यहाँ लगाना है कि कहीं बाहर लगाना है। बहुत सारी समस्याएं औद्योगिक घरानों के सामने निकल कर आ गई। यहाँ पर जिनपिंग ये दिखलाना चाहते थे कि देखो असली बॉस कौन है, और इस असली बॉस को दिखलाने के चक्कर में अपनी अर्थव्यवस्था का कबाड़ा कर लिया। फिर रहा सहा कसर महामारी। महामारी को आप देखिए, कुछ तो गड़बड़ जरूर है। दुनिया खुल चुकी थी लेकिन चाइना नहीं खुला था। चाइना में लॉकडाउन के ऊपर लॉकडाउन लग रहे थे, फैक्ट्रियों को बंद किया जा रहा था, अब जाके फैक्ट्रियों को खोला जा रहा है। जिस तरीके से दुनिया खुल गई लेकिन चाइना नहीं खुला, कभी बंद कभी खोलो, ये वाली सीन चलती रही। ऐसे में लोग भी डर गए हैं कि पता नहीं आगे क्या होगा। लोग अब पैसे निकाल कर खर्च नहीं करना चाहते हैं, जिनका पैसा जहाँ है वो वहीं रहने देना चाहते हैं, उनको डर लग रहा है। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि चाइना का जो मार्केट है और चाइना की जो जीडीपी है उसका सबसे बड़ा हिस्सा होता है रियल एस्टेट का, जो कि 30% का हिस्सा है अकेले का। अब रियल एस्टेट ही डूब गया और रियल एस्टेट के डूबने के साथ-साथ शैडो बैंक भी डूब गए। शैडो बैंक का डूबना मतलब चाइना का डूबना तय माना जा रहा है। ये सारी बातें और इससे भी गहरी गहरी बड़ी बातें कह कौन रहा है। अभी तो हम लोग देख रहे हैं कि दुनिया भर में कई जगह बड़े-बड़े अर्थशास्त्री बड़े-बड़े कदम उठा रहे हैं। कल ही हमने देखा कि किस तरीके से माइकल ब्यूरी ने पैसे लगाए हैं, तो वहीं हमने देखा वॉरेन बफेट ने आठ बिलियन डॉलर पहले ही क्वार्टर में निकाल लिए हैं। कुछ चीजें ये बताती हैं कि आने वाला है संकट। 2008 के वो भविष्यवक्ता जिन्होंने पहले ही बता दिया था 2000 में आर्थिक मंदी आएगी, मार्केट क्रैश होगा, उन्हीं में से एक है क्रिस वुड। और क्रिस वुड का कहना है कि चाइना के अंदर Lehman वाली सीन शुरू हो चुकी है। क्या है ये Lehman वाली सीन? Lehman ब्रदर्स जो टॉप क्लास का फाइनेंशियल बैंक था अमेरिका का, 2008 में वो गिर जाता है। इसकी भविष्यवाणी कई सारे एनालिस्ट पहले ही कर चुके थे, लेकिन लोगों का उनके ऊपर भरोसा नहीं था। पर अभी जो आर्थिक मंदी दुनिया में छा रही है, लोग इनके पास जा रहे हैं कंफर्मेशन करने के लिए, अच्छा बताओ क्या हमारे यहाँ भी कुछ ऐसा होने वाला है, अच्छा बताओ दुनिया के देश में कहाँ कहाँ क्या क्या होने वाला है। क्रिस वुड ने कुछ बातें साफ करी। क्रिस वुड ने कहा कि देखो, चाइना के अंदर Lehman वाली सिचुएशन आ रही है, क्योंकि जो इसकी दिग्गज कंपनी थी जिसे कहते हैं जोंगरोंग संस्था कहें, एक शेडो बैंक कहें, ये डूब रही है। और ये डूब रही है तो इसका जो मेन है, मतलब एक पूरा बड़ा बिजनेस दो दशमलव नौ ट्रिलियन डॉलर का रखने वाली कंपनी, वो भी डूबेगी। और अगर ये डूबते हैं तो इसका मतलब है कि लाइन लगेंगे बड़े-बड़े शेडो बैंक, छोटे-छोटे शेडो बैंक का। ये तो सबसे बड़े थे, अब जब सबसे बड़े का ये हाल है तो छोटे-छोटे जो शेडो बैंक हैं उनका क्या हाल होगा। इसलिए बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ पर Lehman मोमेंट आ रहा है। हालांकि इन्होंने इस बात को भी साफ किया कि देखिए यहाँ पर नियम और जो चीज़ें की गई वो कहीं ना कहीं असर दिखा रही है अपना। और इनका शेडो बैंकिंग सेक्टर जो कि एक नॉन बैंकिंग है, मतलब आधिकारिक तौर पर बैंक नहीं है, ये कुछ लोगों के द्वारा बनाई गई संस्थाएं हैं जिनके पास पैसे रहते थे और ये पैसे रियल इस्टेट में लगते थे। रियल इस्टेट से जो मुनाफा होता था वापस से इन्वेस्टर्स को लौटाया जाता था। इसमें पैसे लगाने वाले धनवान लोग भी होते थे, आम लोग भी होते थे जिन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा चाहिए था। अब लोग जब इन बैंकों के पास जा रहे हैं पैसे मांगने के लिए तो ये कह रहे हैं हमारे पास अभी पैसे नहीं हैं, और ये चीज़ छिपाने की चाहत रखते हुए भी चाइना छिपा नहीं पा रहा है। खैर, चाइना के अंदर ये सारी चीज़ें अब तो निकलकर बाहर आनी शुरू हो गई हैं। अब संभावना यही दिख रहा है कि जो बाइडेन ने कहा था वही सच है। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।